Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
वो जाके इसकी चमड़ी बचाते हैं वहां से। मैं ये सोचता हूं कि इनकी एज अ बिजनेसमैन इनकी पहुंच कहां कहां है। प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर प्राइम मिनिस्टर की वाइफ है ना, उसके पास मलिक रियाज उसको पैसे दे रहा है अपना काम करवाने के लिए ना, उसको घूस दे रहा है, उसको क्या कहते हैं, उसको ब्राइब दे रहा है। ये जो इमरान खान की थ्योरी है ना, ये इमरान खान जो चूरन बेच रहा है कि अमेरिका मुझे हटाना चाहता था, अरे तीन महीने तेरह में तुम्हें क्यों हटाएगा, गरीब मुल्क, जेब फटी तुम्हारी, रफू वाले कपड़े पहनते हो, खाने के लिए है नहीं, अट्ठारह घंटे की लोड शेडिंग, अमेरिका हमारे खिलाफ साजिश कर रहा है। He is right out of Balaji, I am telling you this guy Imran Khan right out of Balaji telefilms. तो सास भी कभी बहू थी टाइप का ना, इसका ये पूरा ड्रामा क्या कर रहा है Imran Khan is very interesting level. Imran ये कर रहा है कि स्ट्रीट पे टेम्परेचर बढ़ा रहा है, ठीक है, कि जब मैं फौज के साथ नेगोशिएट करूं, मैं सिर्फ हाथ पैर ना पकड़ूं उनके, मैं फौज को ये बोलूं कि भाई ऐसा है कि तुम ये कर दो वरना मैं ये कर सकता हूं। तो मेरा एक नेगोशिएटिंग पावर जो है, I can negotiate from position of strength. ये इमरान खान के पूरे स्ट्रीट प्रोटेस्ट का लबोलबाब यही है, he wants to become so. अब ये कैसे प्रेशर बढ़ा रहा है, तीन टुकड़े हो जाएंगे मुल्क के, एटम बम उनसे ले, ले लिया जाएगा, फौज खत्म हो जाएगी, ठीक है, जो न्यूट्रल्स हैं वो कहाँ थे जब हमारे खिलाफ बैरून मुल्क से साजिश हो रही, ये सब। जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं डिफेंसिव ऑफेंस। लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो वैभव, एक वीडियो है जो पाकिस्तान में आजकल बड़ा वायरल हो रहा है यार, और सब लोग शेयर कर रहे हैं, मुझे भी आया पाकिस्तान से, दो तीन सोर्सेज से आया। तो सबसे पहले मैं ये चाहता हूं कि जो हमारे दर्शक हैं वो वीडियो देखें, जिनको पंजाबी समझ में आती है उनको वैसी समझ में आ जाएगी, जिनको नहीं आती पंजाबी समझ में उनको हम समझा देंगे।
हाँ।
ਹਾਂਜੀ, ਫੋਨ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਦਾ
हाँ।
ਕਿ ਅੰਗੂਠੀ ਮੰਗਵਾ ਲੈ, ਮੈਂ ਮੰਗਵਾ ਲਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਹਫ਼ਤੇ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਅਰੇਂਜ ਕਰ ਦੇਈਂ।
ਕਦੋਂ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੈ?
ਹਫ਼ਤੇ ਨੂੰ, ਹਫ਼ਤੇ ਨੂੰ ਅਰੀ ਬੀਬੀ ਨਾਲ।
ਤੇ ਕਰ ਦੇ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਮੰਗਵਾ ਦਿਓ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਮੈਂ
ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਅਵੈਸ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਅੰਮੀ ਨੇ ਪਰਸੋਂ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਤੇ
ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਮੰਗਵਾ ਲੈਣਾ।
ਨਹੀਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਹੀਰਾ ਮੰਗਵਾ ਦਿਓ ਤੇ ਅੰਗੂਠੀ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਖਰੀਦਾਂਗੀ, ਜੋ ਪੈਸੇ ਬਣਨਗੇ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਠੀਕ ਹੈ।
ਠੀਕ ਹੈ।
ਅੱਛਾ, ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਵੇ ਕਿ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਫੋਨ ਆਇਆ ਵੇ, ਸੁਬਾਹ ਤਾਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਖੁੱਲ ਜਾਣਗੇ ਸਾਈਟ ਤੇ। ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਰਿਪੋਰਟ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਈ ਆ, ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਉਹ ਮੇਰੀ ਗਾਰੰਟੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਖਤਮ ਕਰਾਵਾਂਗਾ। ਔਰ ਰਾਜ ਅਕਬਰ ਦਾ ਲੈਟਰ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੱਲ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਬੀਬੀ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੇਗੀ, ਠੀਕ ਹੈ?
ਚਲੋ।
क्योंकि मेरी तो पूरी चढ़ाई की है। मैं कि एक काम नहीं हुआ फरा, देखो हैं, एक काम नहीं हुआ। इमरान खान साहब ने भी चार दिन ले लिए हैं, अभी तक लेटर नहीं आया, ताले भी लग गए हैं, रिपोर्ट भी जमा हो गई है। मैं क्या अदालत में तो क्या बनेगा हमारा? मैंने कहा।
तो कहती तुम पैनिक ना हो तो फिर मैंने पे फोन आया कि बीबी है कह रही है ठीक है कल तन लेटर लाजमी मिलेगा। हम्म?
ਇਹ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੰਗਵਾ ਦੀ ਇਹਨੂੰ।
ये तुम किसको अंगूठी दे रही थी? तूने अव्वल को तुमने दी क्या है? मैंने कहती है।
ਤੂੰ ਕਹਿਣਾ ਸੀ ਕਿ ਤੂੰ ਪੁੱਛ ਤੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਹਿਲੇ ਕਿ- ਕਿੰਨੇ ਕੈਰੇਟ ਹੋ ਗਏ?
मैं क्या मैं तेरे को पूछा मैं क्या तीन तुम कितना पहनते हो? मैंने कहा तीन के तुमने कहा तीन ठीक है। कहती है नहीं पाँच सौ कम से कम मंगवा के दो उसको। मैं क्या अच्छा। तो मैं मंगवालती ਸੀ मैं क्या ना वे भी पी जावे ये मैं उन्हें मंगवालती है वापस तो मैं क्या तन परसों मिल जाएगी।
ਉਹ ਲੈਟਰ ਮੈਂ ਕੱਲ ਦੇ ਦਾਂਗਾ।
हाँ ठीक है ठीक है।
ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਅਬੂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੱਲ ਲੈਟਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜ ਦਾਂਗਾ।
हाँ मैं आज बड़ी ਚੜਾਈ ਕੀਤੀ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਡਿਸਟਰਬ ਹੋਈ ਹਾਂ ਮੈਂ ਸੁਬਹ ਨਾ ਰੋਈ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅਗਰ ਅੱਬੂ ਦੀ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਇਹ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ ਤਾਂ ਅੱਬੂ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ?
ਹਾਂ।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਅੱਬੂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਟ੍ਰੇਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਫੇਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਔਰ ਹਰ ਕੋਈ ਲੋਲੀਪੌਪ ਦੇ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ।
ਹੂੰ।
ਕਹਿੰਦੀ ਨਾ ਪੈਨਿਕ ਹੋ ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਫੋਨ ਉੱਤੇ ਥੱਲੇ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਮੇਰੀ ਬੀਬੀ ਨਾਲ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਲੈਟਰ ਤੈਨੂੰ ਕੱਲ ਲਾਜ਼ਮੀ ਮਿਲੇਗਾ ਸੁਬਹ ਤਾਲੇ ਖੁੱਲ ਜਾਣਗੇ। ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਰਿਪੋਰਟ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਖਤਮ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ।
तो दोस्तों आपने देखा है वीडियो, इस वीडियो में बेसिकली मलिक रियाज है। मलिक रियाज कौन है? मलिक रियाज पाकिस्तान का सबसे बड़ा रियल एस्टेट का, जिसको कहते हैं बेताज बादशाह, पाकिस्तानी रियल एस्टेट का, और सबसे बड़ा कब्जा ग्रुप। ये अपनी बेटी से बात कर रहा है और इसकी बेटी जो है यानी मलिक रियाज की बेटी, उसने बात करी है फराह गोगी से। फराह गोगी कौन है? वो जो जहाज में नब्बे हजार डॉलर का बैग लेके बैठी वो है फराह गोगी। हम लोग उसकी भी फोटो दिखाएं जरा यहां पे। हाँ, ये है फराह गोगी और ये जो बैग है नीचे ये नब्बे हजार डॉलर का है। खैर, फराह गोगी जो है वो बिचौलिया है। किसके बीच में? वो बिचौलिया है इमरान खान की वाइफ पिंकी पीरनी, यानी कि बुशरा बीबी उसके, और जो बुशरा बीबी इमरान खान के लिए पैसे खाती है वो किसके थ्रू खाती है? वो खाती है फराह गोगी के थ्रू, राइट। इमरान खान साफ है, सादिक है, अमीन है, उसके हाथ सैनिटाइजर से दस बार दिन में धुलते हैं, तो वो तो दूर हो गया। वो अपनी बीवी के थ्रू पैसे खाता है इमरान खान, और उसकी बीवी किसके थ्रू खाती है? फराह गोगी। फराह गोगी कहां बैठी है? बाहर विदेश में, वो भाग गई। फराह गोगी फोन करती है मलिक रियाज की बेटी को और कहती है कि भाई, दो तीन बातें कहती है कि अंगूठी चाहिए। किसको चाहिए? पिंकी पीरनी को, यानी कि इमरान खान की बीवी को अंगूठी चाहिए। तो बोला कि नहीं साहब, वो तीन कैरेट की अंगूठी नहीं, पांच कैरेट की अंगूठी चाहिए। क्यों चाहिए पांच कैरेट की अंगूठी? एक तो भाई साबिक प्रधानमंत्री की बीवी है, फॉर्मर पीएम की वाइफ है, तो मिनिमम फाइव कैरेट। दूसरी चीज वो कहती है कि साहब मैं तो पूरे बुरखे में रहती हूं, मेरी या तो आंखें दिखती हैं थोड़ी सी या मेरे हाथ दिखते हैं, तो जो दिखता है उसमें तो कुछ ठीक ठाक दिखना चाहिए। फिर ये कहती है अकॉर्डिंग टू फराह गोगी, जो फराह गोगी का कहना है कि भाई खान साहब की वाइफ ये कह रही हैं, जो अहलिया हैं उनकी, ये कह रही हैं कि आप एक काम करें, ये जो हीरा जो है, हीरा आप खरीद के पांच कैरेट का हमें भिजवा दें और किस गोल्ड पे उसको चढ़वाना है हीरे को, ये हम लोग मैनेज करेंगे, ये हम लोग खुद अपने हिसाब से, अपने टेस्ट के, अपने डिजाइन के हिसाब से, अपने साइज के हिसाब से हम उसको करवा लेंगे। और, और उसके बाद जो उसका बिल है वो आपको भेज देंगे, उसका भी पैसा आप दे देना। <laughs> साफ सीधी बात है, चोरी करो फिर ढंग की करो, ठीक है। अच्छा, ये डकैती के उसमें आता है वैभव, ये चोरी के उसमें नहीं आता। और उसके एवज में क्या होगा कि जो बहरिया टाउन जो है, जो मलिक रियाज के प्रोजेक्ट्स हैं, बहरिया टाउन इधर, बहरिया टाउन उधर, जो पेशावर का बहरिया टाउन है, आ, याद रखने वाली ये बात है कि आ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सरकार है खैबर पख्तूनख्वा में, और पेशावर उसका कैपिटल है, उसकी राजधानी है। और इमरान खान तो अभी अभी बनीगाला आया, उसके पहले तो वहीं पे था काफी टाइम तक, राज कर रहा था वहां से बैठ के, उसको डर लग रहा था ना उसको अरेस्ट कर लेंगे। खैर, ये गारंटी इमरान खान ने दी है कि तुम हीरे की अंगूठी भिजवाओ और 24 घंटे के अंदर नेक्स्ट मॉर्निंग तुम्हें कागज वागज मिल जाएंगे कि बहरिया टाउन पेशावर का, जो कि तुमने इलाका घेर रखा था लोगों का, जो अवैध कब्जा था तुम्हारा, मलिक रियाज से बड़ा कब्जा ग्रुप कोई है नहीं, और वो हम बताएंगे क्यों है मलिक रियाज सबसे बड़ा कब्जा ग्रुप पाकिस्तान का, उसके ताले खुल जाएंगे तो तुम अपना धंधा कर सकते हो। इमरान खान इस तरीके से करप्शन करता है, भ्रष्टाचार करता है, इस तरीके से इमरान खान पैसे खाता है। अब बात आती है मलिक रियाज तो मलिक रियाज है कौन? हमने बताया था आपको कि सबसे बड़ा प्रॉपर्टी, मतलब रियल एस्टेट है, बिल्डर है, सबसे बड़ा पाकिस्तान का। कहते हैं कई दशकों पहले, कई दिहाइयों पहले ये पाकिस्तानी आर्मी में मेजर हुआ करता था, ठीक है। अब ये वाला मेजर तो गरीब है, लेकिन वो वाला मेजर बहुत अमीर है भाई, है ना। और सही बात है, पाकिस्तानी फौज का मेजर, जनरल तो छोड़ दो, मेजर के पास भी अच्छा पैसा रहता है, क्योंकि everybody has got his hand in the cookie jar ना, सभी लोग मिठाइयां लूट रहे हैं, बिस्किट लूट रहे हैं, तो पैसा तो होगा ही उनके पास। खैर, मलिक रियाज ने फौज छोड़ी नहीं छोड़ी किसी को नहीं पता। उसके बारे में the Pakistani army is very tight lipped कि हम बताएंगे ही नहीं, कोई बात नहीं करता उसके बारे में। लेकिन लोगों का यह कहना है कि मलिक रियाज पाकिस्तानी फौज से उसके ऐसे राब्ते हैं, ऐसा रिश्ता है उसका, इसीलिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी वो गुडी गुड है। वो पीटीआई हो, पीपीपी हो, कोई सी भी सरकार आ जाए सेंटर पे या स्टेट पे, मलिक रियाज सबको अच्छे से रखता है, सबको खिलाता पिलाता रहता है और सबका लाडला है, ठीक है। खैर, तो मलिक रियाज क्या करता है कि पाकिस्तानी आर्मी के जो टॉप जनरल्स हैं, चाहे वो आईएसआई के हों, पाकिस्तानी आर्मी के हों, टॉप जनरल्स को रिटायरमेंट के बाद जो चार पांच टॉप हैं उनको एज अ कंसल्टेंट रख लेता है। किसी को पचास लाख की सैलरी, किसी को एक करोड़ की सैलरी, घर वर, गाड़ी घोड़ा, गाजा बाजा सब उनके साथ रहता है। कौन से खास तौर से? जो पाकिस्तान की जैक ब्रांच यानी कि लीगल ब्रांच है जो आर्मी के, उसके जनरल्स, कि ये जाके फिर उसको सुप्रीम कोर्ट में अगर कोई इसका तमाशा होता है, कोई कंट्रोवर्सी में फंसता है, तो ये जनरल टाई वाई लगा के फिर अंग्रेजी में बोल के कि ब्लडी सिविलियन this that, वो जाके इसकी चमड़ी बचाते हैं वहां से।
ये पाकिस्तानी आर्मी का मलिक रियाज जो है, पाकिस्तानी आर्मी जनरल्स का एक रिटायरमेंट फंड है। आप इस तरीके से ले लीजिए, ये रिटायरमेंट फंड है। इसके पास अरबों डॉलर की यू नो वेल्थ है इसके पास, और ये वेल्थ ये पाकिस्तानी आर्मी में थोड़ा बहुत डिस्ट्रीब्यूट करता रहता है, सबको खुश रखता है। खैर, तो वैभव, मलिक रियाज ने क्या करा कि 10 अरब रुपए की जमीन कराची के बीचों बीच घेर ली। और जमीन किसकी है ये? ये बेचारे गरीब कोई सेटल है यहां पे वहां पे, उनकी जमीन घेर ली। पाकिस्तानी फौज या माफिया को इस्तेमाल करके लोगों को लात मार के निकाला और ये जमीन पे कब्जा कर लिया मलिक रियाज ने। मैं कराची की बात कर रहा हूं। तो केस कहां पे हो गया? पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट पे कि जनाब जिले लाई मदद करें। तो सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया मलिक रियाज को। मलिक रियाज को बोला, मलिक यू नॉटी बॉय, ये जमीन कितने की है? कह रहा हुजूर वाला ये 10 अरब रुपए की जमीन है और ये मेरी है। नहीं नहीं नहीं, तुम्हारी जमीन नहीं है, तुमने गरीबों की जमीन कब्जा करी है, वेरी बैड, बहुत बुरे आदमी हो तुम। जी हुजूर, एक काम करो, 100 करोड़ रुपए का फाइन दो और ये गारंटी दो कि तुम आगे से किसी की जमीन नहीं छेड़ोगे और नहीं कब्जा करोगे जमीन पे। मलिक रियाज ने 100 करोड़ रुपए दिए और 10 अरब रुपए की जमीन जेब में डाल दी। अब पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट को कितना पैसा गया होगा, जर्नलों को कितना पैसा गया होगा? ये वैभव सबसे बड़ा कब्जा ग्रुप है पाकिस्तान का। अच्छा, एक बात नोट करिए, जरदारी के साथ जो बातचीत हुई थी उसमें भी मलिक रियाज शामिल था। लीक हुआ था ना फोन कॉन्वर्सेशन। अभी ये वाली जो अपनी बेटी के साथ, अब एक बात बताओ, मलिक रियाज को छोटा आदमी तो है नहीं, राइट? ना जरदारी छोटा आदमी है, ना मलिक रियाज की बेटी छोटी है। मतलब these people are the elite of the elite of Pakistan. ये टॉप क्रीम है पाकिस्तान की, ये पाकिस्तान का डीप स्टेट का हिस्सा है। इनका फोन कौन टैप कर रहा है, इनका फोन कौन टैप कर रहा है? तो ये भी देखने वाली चीज है कि ये जो पॉलिटिकल फ्लक्स है पाकिस्तान में, ये क्या चल रहा है, कौन ये करवा रहा है, ये सोचने वाली बात है। We can take a guess, but the fact of the matter is कि in both the recordings the common factor is Malik Riaz. तो वैभव, जो 2014 में मोमेंटम बिल्डअप करा नून लीग की सरकार के, नवाज शरीफ की सरकार के खिलाफ इमरान खान का, तो ये याद है वो डी चौक पे चढ़ दौड़ा था इमरान खान कंटेनर के ऊपर, वो ड्रामा ही करता रहा 2018 तक, जब तक पीएम नहीं मिला। वो 3-4 साल उसका ड्रामा शुरू रहा। तो कई सौ गाड़ियां जाती थी, खासतौर से पंजाब के अंदर ना, कई सौ गाड़ियां गई पीटीआई की। तो जितने भी पेट्रोल पंप के मालिक थे, ओनर्स थे, सबको पता था कि जिस गाड़ी में पीटीआई का स्टिकर लगा है उस गाड़ी से पैसे तुम नहीं लोगे, ठीक है, उसकी पेमेंट कहीं और से होनी है। तो टैंक फुल करो, आगे बढ़ो, टैंक फुल करो। और पूरे पंजाब में क्या क्या आपका लाहौर, क्या आपका आ, क्या आपका रावलपिंडी, क्या आपका और जगह जितने भी हैं पंजाब में, and everybody going towards Islamabad to D Chowk for that, तो सबको लुक आफ्टर करा पेट्रोल पंप के मालिकों। अच्छा ये देखो, ये जो है ना, ये लेफ्टिनेंट जनरल जहीरुल इस्लाम थे ना आईएसआई चीफ, उनके दौरान ये मामला शुरू हुआ था वैभव, ठीक है, उनके दौरान ये मामला, उसके पहले शुरू नहीं हुआ, उन, उनके दौरान ये मामला शुरू हुआ जब उन्होंने ये बोलना शुरू करा कि ठीक है now we fully support Imran Khan. तो सपोर्ट क्या करा, आर्मी से आशीर्वाद गया मलिक रियाज को। मलिक रियाज पेट्रोल पंप वालों को पता था कि हमें पैसे नहीं लेने हैं, इसकी पेमेंट आएगी मलिक रियाज से। तो जो पाकिस्तान का इंटेलिजेंशिया है, जो पाकिस्तान का लेफ्ट लिबरल है, वो कह रहा है कि हाय हाय ये ऑडियो लीक हो गया और मलिक रियाज इस कॉन्स्पिरेसी में है। तो यार पाकिस्तान में तो सबको पता है, हमें पता है, हमें 2014 से पता है, 15 से पता है, 16 से पता है कि क्या ड्रामा चल रहा है वहां पे, कौन कौन। अरे देखिए, वो जो बंदा पानी की बोतल, let's be very honest here, ठीक है, जो मौलाना फजलुर रहमान अपना लॉन्ग मार्च लेकर आता है इस्लामाबाद पेशावर से, उसको जो बिरयानी के डब्बे देता है कौन देता है? उसको जो पानी की ठंडी ठंडी बोतलें पकड़ाता है लोगों को बीच में है, कौन पकड़ाता है? उनकी दिन की दिहाड़ी का पैसा कौन देता है? We know who does it. In this case of filling petrol it was Malik Riaz. तो ऐसे दो तीन मलिक रियाज हैं, जब जिसको एक्टिवेट करना उसको एक्टिवेट कर देते हैं, फंड करते हैं, एवरीथिंग is funded. तो ये जो पाकिस्तानी लेफ्ट लिबरल्स हैं या उनका इंग्लिश मीडिया है या even to some extent Urdu media की, यार मलिक रियाज ये तो गलत बात है, मलिक रियाज क्यों सियासत में पड़ रहा है, क्यों मलिक रियाज? अरे भाई पहले ये पता लगाओ कि मलिक रियाज ने किस साल में पाकिस्तानी फौज छोड़ी, कैसे छोड़ी। बेसिक तो आप एक बात बताइए, जरदारी वाज द प्रेसिडेंट, है ना, Zardari was the president of Pakistan, है ना। चलिए मलिक रियाज सबसे अमीर पाकिस्तानी नहीं है, लेकिन अमीर तरीन में टॉप फाइव में उसका नाम होगा पाकिस्तान में, टॉप टेन में होगा, ये मैं मानता हूं। सबसे अमीर नहीं है, करप्ट तरीन भी है कह लो, अमीर तरीन तो है, करप्ट तरीन है। सवाल ये नहीं है कि उसने you know ये करवा रहा है इमरान खान। आप एक बात बताइए, अभी तो इमरान खान साबिक वजीर आजम है, साबिक वजीर आजम है, ये रिश्ता कल तो नहीं बना। जिस हक से फराह गोगी हीरे मांग रही है, ये तो कल नहीं बना। इसका मतलब मलिक रियाज का रिश्ता तब भी होगा जब इमरान खान पावर में होगा, जब इमरान खान प्रधानमंत्री होगा पाकिस्तान का, तब भी रिश्ता होगा। और इतने हक से आप तब मांगते हो जब आप पहले भी मांग चुके हो। नेचुरल सी बात है, ऐसा थोड़ा ना पहली बार अच्छा जी मैं इमरान खान जी मलिक रियाज सलाम वालेकुम साहब वालेकुम सलाम, एक ऐसे तो नहीं होता। एक रिलेशनशिप होता है, एक रिश्ता बनता है, आपका पहले से राब्ता है, तभी आप बात कर रहे हैं। And why only Imran Khan यार, वाई ओनली इमरान खान? आप जरदारी, आसिफ अली जरदारी को देखिए, जरदारी को, जरदारी से उसने जिस तरीके से फोन पे बात करी, दुआ सलाम हुई उनकी, और जरदारी ने खांसते खांसते बड़े आराम से बड़े प्यार से बात करी। इसका मतलब मलिक रियाज जरदारी को तब से पैसे दे रहा है या तब से उसके रिलेशनशिप है जब जरदारी प्रेसिडेंट था पाकिस्तान का। तो मैं ये पूछना चाहता हूं अपने पाकिस्तानी भाइयों बहनों से जो वीडियो देख रहे हैं, आपके प्राइम मिनिस्टर और आपके प्रेसिडेंट सबके सब कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। एक रियल एस्टेट का बंदा, एक बिल्डर, वो आपके प्रेसिडेंट्स हाउस में भी पहुंचता है, आपके प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी पहुंचता है, उनको पैसे खिला रहा है। और उनके पास, मुझे यह समझ में नहीं आ रही कि उसके पास प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट का प्राइवेट नंबर कैसे है। उसके पास पैसे खा लिए वो छोड़ो, बात की बात है, उसके पास नंबर कैसे है कि वो डायरेक्टली जरदारी साहब को फोन कर रहा है और जरदारी साहब को ये बोल रहा है कि साहब ऐसा ऐसा है और इमरान खान चाह रहा है कि बातचीत करा दो मेरी। वो कहते हैं अब तो इम्पॉसिबल है ना, वो अपनी बात कर रहे हैं खांसते खांसते, फिर ये बात कर, how is it possible that one one broker, और नॉट ब्रोकर यार, मतलब वन बिल्डर, मेरा मुंह से ब्रोकर ही निकलता है हर समय, वन बिल्डर ऑफ पाकिस्तान, उसका एक्सेस है यार, उसका एक्सेस है प्रेसिडेंशियल पैलेस में, उसका एक्सेस है जो पाकिस्तान का राष्ट्रपति भवन है या जो पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर हाउस है, बनी गाला, जहां पे भी उसका वहां पे एक्सेस है। और खुल के पैसा वैसा फोन पे मांग रहे हैं, रिकॉर्ड भी हो रहा है, सरेआम भी हो रहा है, और मतलब this is shocking. General Faiz Hameed जो था ना, एसआई चीफ, जो फिर उसको निकाला, फिर वो पेशावर कोर कमांडर, तो वो बंदा ना चाय शाय पी रहा था, फिर कंधार में नमाज भी पढ़ी थी। उसके आईएसआई चीफ बनने से पहले जो आईएसआई चीफ था ना, जनरल आसिम आसिम मुनीर, तो वो जो बंदा था ना, वो एक बार गया, उस समय इमरान खान ना नया नया पीएम बना था, और वो इमरान खान के पास गया। वो उस समय ये फैज़ हमीद नंबर टू था आईएसआई में, नंबर वन ये था। तो इसने बोला, जनरल मुनीर ने, ही वेंट टू बनीगाला, और बनीगाला जाके उसने इमरान खान को एक दो बातें बोली। बोला खान साहब ऐसा है कि जो खातून अव्वल है ना, फर्स्ट लेडी ऑफ पाकिस्तान, यानी कि बुशरा बीबी, यानी आपकी बीवी, वो ना करप्ट है और खातून अव्वल चोर है। हमारे पास इंटरसेप्ट है, हमारे पास रिकॉर्डिंग, हम आईएसआई वाले हैं, सबके ऊपर नजर रखते हैं। आपकी वाइफ आपके नाम पे पैसे खा रही है, अभी आपको कुछ ही महीने हुए हैं, लेकिन ये खा रही है पैसे, इसका मामला एक्टिव है बड़ा, और खूब नोट छाप रही है आपके नाम पे। नहीं नहीं शादी हुई थी, खान साहब को इश्क था, वो भी मलिक रियाज, माँ मलिक रियाज से पैसे खा रही है भाई, वो मलिक रियाज से पैसे खा रही है, और मलिक रियाज आपकी वाइफ को पैसे देता है और आपकी वाइफ के थ्रू काम करवाता है। आप काम कर देते हैं, आपको लगता होगा कि ऐसी काम है, लेकिन ये पैसे खा रही है और हमारे पास प्रूफ है। और जनाब अगर आप चाहें तो मैं आपको ऑडियो रिकॉर्डिंग, वीडियो रिकॉर्डिंग, दस्तावेज, जो आपको, जिससे आप श्योर हो जाएं, जिससे आप कन्विंस हो जाएं, मैं आपको वो दिखाने को तैयार हूं। बताएं मैं कब ले आऊं सामान आपके सामने, आप देख लीजिए आपकी वाइफ का मलिक रियाज से बात करते हुए सारी फोन कॉन्वर्सेशन की रिकॉर्डिंग हमारे पास है। अगर इमरान खान इतना बड़ा साबिक और अमीन होता तो इमरान खान, साफ सीधी बात है, अपनी वाइफ को कन्फ्रंट करता और बोलता कि तुम ऐसा मेरा नाम मत खराब करो, तुम्हें नहीं करना चाहिए, और अगर तुम बाज नहीं आई तो मैं तुम्हारे ऊपर केस करूंगा। इमरान खान ने मुनीर साहब की छुट्टी कर दी, उनका टाइम था, उसने मुनीर साहब की छुट्टी कर दी, छुट्टी कर दी, उसकी जगह लाया Faiz Hameed, and the rest is history, you know the rest is history. वो फैज हमीद को ले आया क्योंकि फैज हमीद नंबर टू था, और फैज हमीद ने पूरा जो इसका इलेक्शन था ना 2018 वाला, वो मैनेज फैज हमीद ने करा था। Faiz Hameed was the person responsible for the entire 2018, जब उसको बोला था ना कि सेलेक्टेड है इलेक्टेड नहीं है, वो सारा सिलेक्शन में तो फैज हमीद का काम था पूरा पूरा का पूरा। तो मुनीर साहब की हुई छुट्टी, क्योंकि मुनीर साहब ने बोला कि खातून अव्वल तो she has got her hand in the cookie jar, ये तो मलिक रियाज से पैसा खा रही है। ज-, Malik Riaz is, I mean, मैं ये सोचता हूं कि इनकी एज अ बिजनेसमैन इनकी पहुंच कहां कहां है। प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर प्राइम मिनिस्टर की वाइफ है ना, उसके पास मलिक रियाज उसको पैसे दे रहा है अपना काम करवाने के लिए ना, उसको घूस दे रहा है, उसको क्या कहते हैं, उसको ब्राइब दे रहा है। और इमरान खान मुनीर साहब की छुट्टी कर दी, इमरान खान तो लाडले थे एस्टेब्लिशमेंट के, तो बोला ठीक है ये मुल्क को एक खास डायरेक्शन में ले जा रहा है इमरान खान, ले गया डायरेक्शन में। तो ये इमरान खान के भी खेल। तो लोग कहते हैं ना कि बड़ा ऑनेस्ट है इमरान खान, मैं कह रहा हूं किसी दिन आईएसआई को ये सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स, और मैं तो एक बात और बताता हूं, हो ना हो कि आईएसआई ऑलरेडी कर भी रही हो, जिस दिन इमरान खान हाथ से निकला, ये बुशरा बीबी के, मलिक रियाज के जितने भी चोरी वाले कारनामे हैं, घूसखोरी के, भ्रष्टाचार के, ये जितने भी मामले हैं, ये सब सामने आने वाले हैं, because ISI I think is waiting for the right time and they feel that हो सकता है कि इमरान खान का टेम्परेचर थोड़ा, जिस दिन ये हाथ से बिल्कुल ही निकल गया, अभी तो बयानबाजी कर रहा है, जिस दिन उनको लगा कि खाना जंगी का गृह युद्ध का माहौल है, सिविल वॉर का माहौल है, आईएसआई पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस बुला के बोलेगी कि ये खातून अव्वल चोर है, क्योंकि आईएसआई के पास वो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग, उसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग और दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंटेशन पूरा का पूरा आईएसआई के पास आज की तारीख में पड़ा हुआ है। तो यार पाकिस्तान के वैभव इंटेलेक्चुअल जो है ना कि, आ, इमरान खान तो सेलेक्टेड था और जो शहबाज शरीफ है वो सेलेक्टेड नहीं है, एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस है, ये गलतफहमी है, या फिर पाकिस्तानी खुद से भी झूठ बोल रहे हैं, मैं ये मानता हूं। कैसे झूठ बोल रहे हैं यार, देखो ये बात तो सच है कि इमरान खान सेलेक्टेड था, और ये भी बात सच है कि शहबाज शरीफ एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस से आया, लेकिन वो डेमोक्रेटिक प्रोसेस मैनेज किसने करा इनके लिए? वो फौज ने मैनेज करा। अचानक जो लोग आपके, मैं ये देखो, ये जो, अ, इमरान खान की थ्योरी है ना, ये इमरान खान जो चूरन बेच रहा है कि अमेरिका मुझे हटाना चाहता था, अरे तीन महीने तेरह में तुम्हें क्यों हटाएगा, गरीब मुल्क, जेब फटी तुम्हारी, रफू वाले कपड़े पहनते हो, खाने के लिए है नहीं, अट्ठारह घंटे की लोड शेडिंग, अमेरिका हमारे खिलाफ साजिश कर। ये तो बचकानी चीज़ें हैं जो पीटीआई का जो बिल्कुल जिसको कहते हैं ना, जो पीटीआई का एक वर्कर होगा या वो बच्चा होगा जो दस दस फेक अकाउंट बना के ट्विटर पे चला रहा है ट्रेंड, वो मान सकता है, क्योंकि वो पढ़ाई लिखाई का रिवाज तो है नहीं पाकिस्तान में, तो because he is not intelligent, वो अहमक है, बेवकूफ़ है, तो वो मान सकता है। दुनिया इसको सोलो नहीं करती। देखिए ऐसा है वैभव, इमरान खान को भी फौज लेकर आई और शहबाज शरीफ को भी फौज लेकर आई। आप एक बात बताइए, नवाज शरीफ बना था प्राइम मिनिस्टर, मुल्क का प्राइम मिनिस्टर था नवाज शरीफ, किसकी वजह से हटा वो? वो जो कोर्ट के केस हुए, क्या वो सादिक और अमीन नहीं रहा, या जो करप्शन के केसेस हुए वो कहां से आए? नवाज शरीफ को हटा के इमरान खान को कौन लेकर आया? इमरान खान को हटा के शहबाज शरीफ को कौन लेकर आया? देखिए, वो फौज चाहती तो नवाज शरीफ को ला सकती थी, लेकिन नवाज शरीफ के साथ बैगेज बहुत था, नवाज शरीफ के साथ बैगेज बहुत था, जेल में जाना वगैरह ये सब छोड़ दो। इसके अलावा उसने जो फौज के बड़े रिसेंटली जो फौज के खिलाफ बयानात दिए हैं, तो उससे थोड़ा सा जब वक्त बीत जाता है तो मामला हल्का हो जाता है। It's very recent, छह आठ महीने पहले तो गाली दे रहा था फौज को, तो it's very recent. साल डेढ़ साल दो साल बीत के वापस नवाज शरीफ को हो सकता है ले आए। Fact of the matter is, आज नवाज शरीफ उनके स्कीम ऑफ थिंग्स में फिट नहीं हो रहा था। पाकिस्तानी आर्मी ने पूरा ऑर्केस्ट्रेट करा है। आज की तारीख में इमरान खान को अगर ये लगता है कि लोग उससे इतने खुश हैं, लोग पागल हो रहे हैं इमरान खान की मोहब्बत में, है ना, तो बड़ी गलतफहमी है। ये पीठ पीछे सब कुछ डिजाइन हो रखा है। नवाज शरीफ जब तख्ते से गिरा, चाहे मुशर्रफ ने पहले गिराया हो या कोर्ट की मर्जी से अब गिरा हो, इसके पहले फौज का हाथ था। इमरान खान को लाने के लिए फौज का हाथ था, फैज हमीद का, आईएसआई का। इमरान खान के जाने में फौज का हाथ था, शहबाज शरीफ को वापस आने में फौज का हाथ था। तो इमरान खान को पहली चीज अपने फेम और अपनी पॉपुलैरिटी के बारे में कोई गलतफहमी नहीं होनी चाहिए, पहली बात। अब रिसेंटली क्या पाकिस्तानी मीडिया में खबर बड़े जोरों शोरों से आई कि जो स्पेशल वेटिंग एजेंसी है, यानी कि जो भी ब्यूरोक्रेट, जो भी बड़ा अहलकार, जो भी बड़ा अफसर पाकिस्तान में जिसकी ट्रांसफर या पोस्टिंग होगी, उसका जो वेटिंग है वो आईएसआई करेगी। एक जमाने में नवाज शरीफ ने बोला था कि इंटेलिजेंस ब्यूरो, क्योंकि सिविलियन इदारा है, वो करेगा, वो करेगा इसको। शहबाज शरीफ ने बोला कि आईएसआई करेगी। यार क्या फौज न्यूट्रल रह गई? आप न्यूट्रल नहीं रह गए भाई। देखो, इसका मतलब कि फौज बताएगी कि चीफ सेक्रेटरी एक स्टेट का कौन लगेगा, क्योंकि फौज ने क्लियर करना है कौन लगेगा, और जब फौज उसको क्लियर करेगा, शहबाज शरीफ उसको साइन करेगा। यानी कि शहबाज शरीफ और पाकिस्तानी फौज की डील हो गई है। और क्या डील है उसकी कि देखो, एग्जीक्यूटिव जो है वो हम तुम्हारे हाथ में दे रहे हैं, ठीक हो गया, एग्जीक्यूटिव हम तुम्हारे हाथ में दे रहे हैं, तुम फैसला, तुम यानी कि आईएसआई, यानी कि पाकिस्तानी फौज, यानी कि basically General Bajwa, let's not even say ISI, ISI is part of the Pakistan Army, technically might be reporting to the Prime Minister, but it's for all practical purposes part of Pak Army. General Bajwa will decide, right, who will be chief secretary, who will be home secretary, who will be this, who will be that, who will be IG police, who will be DIG police, who will be this. This will be appointed by the Fauj because ISI is the vetting agency.
ये डील हो गई नून लीग और उसके या लेट्स कॉल इट पीडीएम ना, नून लीग क्यों बोले, इसमें तो सभी शामिल है, मौलाना फजलुर रहमान भी उतना शामिल है, शहबाज शरीफ भी, मरियम औरंगजेब को ले लीजिए, बिलावल को ले लीजिए, जरदारी, सब शामिल है। इन लोगों ने मिलकर डिसाइड करा किसी आईएसआई को दे दो। अच्छा, इसके एवज में क्या चाहिए कि देखो सर ऐसा है कि इमरान खान चिल्लाता है, चिल्लाने दो, बम गिर जाएगा, एटम बम गिर जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये सब ड्रामा चलने दो, ठीक है, ये ड्रामा चलेगा, इसको चलने दो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जब ये अपनी औकात से बाहर पैर रखेगा, जब ये लक्ष्मण रेखा पार करेगा, तो सर आप उसको जरा, उसके गले में जो पट्टा है ना, उसको जरा खींचना और उसको बोलना कि बिकॉज नून लीग जो है, नवाज शरीफ चाह रहा था इलेक्शन हो जाएं, बीच में कुछ बात हुई थी इनकी लंदन में, अब they have pretty much decided that चलने दो पूरा, अब जो भी इलेक्शन होगा एक डेढ़ साल के बाद होगा, तब देखेंगे। और तब तक इनको ऐसा है कि हम अच्छी तरीके से आईएमएफ के प्रोग्राम में घुस जाएंगे, चीन से पैसा आ जाएगा, कीमतें कम हो जाएंगी, इंडिया के साथ थोड़ा बहुत मामला हमारा ठीक हो जाएगा, प्राइसेस स्टेबलाइज हो जाएंगे, रुपी टू डॉलर रेशियो में जो जो rupee has taken a beating, it will also stabilize, वो 150, 140, 130 के तरफ आ जाएगा एक डेढ़ साल में। ये इनका एस्टिमेट है, ये इनका एस्टिमेट है। और फिर हम चुनाव एक डेवलपमेंटल प्लान से लड़ेंगे, आम लोगों के सामने जाएंगे, और तब तक इसकी हवा भी निकल जाएगी इमरान खान की। इमरान खान की तब तक हवा निकल चुकी होगी। गर्मी में कितना एहतजाज करेगा, कितना प्रोटेस्ट करेगा, कितना धरने करेगा, कितना क्या करेगा वो। और जैसे पाकिस्तानी कहते हैं ना कि लोगों को बुलाना और उनके सामने तकरीर करना और धरना, उसमें जमीन आसमान का फर्क है। धरने में रोज करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। Unless you are sponsored by somebody very big, धरना करने से कोई मतलब नहीं है। अनलेस यू आर स्पॉन्सर्ड, या तो मलिक रियाज बोले कि अगले इतने समय तक मैं आपके धरनों की मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता हूं, बैठो डी चौक में, मैं बिरयानी खिलाऊंगा रोज लोगों को, टेंट, कूलर, एयर कंडीशनर, आने जाने का पेट्रोल, दस चीजें होती है, करोड़ों रुपए उसका मलिक रियाज गारंटी लेता है कि आप साल भर तक करो धरना, या तो वो फौज करने नहीं देगी। तो अभी ये बात है कि जो इन्होंने ये आईएसआई को लगाया है ना, स्पेशल वेटिंग एजेंसी आईएसआई को, this is a trade off, this is a clear trade off between PDM and Pakistani ISI, Pakistani army बोलो यार, वाई से आईएसआई, बिटवीन जनरल बाजवा एंड पीडीएम, कि सर हम आपको तिजोरी की चाबियां दे रहे हैं, फैसला आपके हाथ में, आप हमारे बड़े हो, हम तस्लीम करते हैं कि आप हमारे बड़े हो, ठीक है, ये बात एक हो गई। दूसरी चीज, इमरान खान को दूर रखो, बाकी हम इकोनॉमी संभालते हैं, ये डील है। जनरल असद दुरानी थे आईएसआई चीफ, उन्होंने दुल्लत साहब के साथ जो रॉ के चीफ थे, किताब भी लिखी थी, same same general Asad Durrani, very well read and very soft spoken gentleman.
उन्होंने रिसेंटली आर्टिकल लिखा कुछ दिन पहले पाकिस्तानी मीडिया में छपा था और डिस्कस भी हुआ थोड़ा बहुत आर्टिकल कि ये एक तो फौज की गलती है कि ये पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करती है, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि फौज की गलती है, लेकिन उन्होंने बोला कि पॉलिटिशियंस की भी गलती है। जब ये ऑपोजिशन में होते हैं फौज को कहते हैं कि साहब हम आपकी ताबेदारी करेंगे, हम आपके बूट पॉलिश करेंगे, हम आपकी हर बात मानेंगे, आप हमें मौका तो दें एक बार, इनसे बेहतर करेंगे जो पहले करेक्ट, इनसे बेहतर करेंगे। तो नवाज शरीफ ने भी यही चीज करी, नवाज शरीफ ने भी यही चीज करी, इमरान खान ने भी यही चीज करी, शहबाज शरीफ ने भी यही चीज करी जब इमरान खान था। अब इमरान खान ऑपोजिशन में, इमरान खान भी यही चीज कर रहा है डायरेक्टली इनडायरेक्टली। वो कैसे कर रहा है इमरान खान? इमरान खान थोड़ा सा डिफरेंट साइकोलॉजिकल गेम खेल, वो प्रेशर बढ़ा रहा है सड़क पे और फिर फौज से कह रहा है कि न्यूट्रल जो है, या तो वो न्यूट्रल ड्रामेबाजी करता है ना, he is a he is a television actor basically, वो टीवी एक्टर है। He is right out of Balaji, I am telling you this guy Imran Khan right out of Balaji telefilms. तो सास भी कभी बहू थी टाइप का ना, इसका ये पूरा ड्रामा क्या कर रहा है Imran Khan is very interesting Vaibhav. Imran ये कर रहा है कि स्ट्रीट पे टेम्परेचर बढ़ा रहा है, ठीक है, कि जब मैं फौज के साथ नेगोशिएट करूं, मैं सिर्फ हाथ पैर ना पकड़ूं उनके, मैं फौज को ये बोलूं कि भाई ऐसा है कि तुम ये कर दो वरना मैं ये कर सकता हूं। तो मेरा एक नेगोशिएटिंग पावर जो है, I can negotiate from a position of strength. ये इमरान खान के पूरे स्ट्रीट प्रोटेस्ट का लबोलबाब यही है, he wants to become so. अब ये कैसे प्रेशर बढ़ा रहा है, तीन टुकड़े हो जाएंगे मुल्क के, एटम बम उनसे ले, ले लिया जाएगा, फौज खत्म हो जाएगी, ठीक है, जो न्यूट्रल्स हैं वो कहाँ थे जब हमारे खिलाफ बैरून मुल्क से साजिश हो रही, ये सब। और लोगों को मैंने जैसे बोला ना, जाहिल पढ़े लिखे लोग हैं नहीं, तो उनको उनके इमोशंस के साथ खेलो, ठीक है। पाकिस्तानी को बुरा लगता है कि मतलब कि ना मैं बोल देता हूँ कि जाहिल हैं, पढ़े लिखे नहीं, क्या हमारे सामने, हमारे यहाँ कितने स्कूल्स हैं और कॉलेजेस हैं, अरे वो हैं तो पाकिस्तान में ही यार, पाकिस्तान में कोई भी होगा कितना अच्छा स्टैंडर्ड हो जाएगा वो स्कूल और कॉलेज का, वो तो रहना तो पाकिस्तान का ही स्टैंडर्ड है। तो उधर से पढ़े लिखे लोग हैं तो उनको चूरन खिला के इमरान खान इमोशनल कर देता है। खैर, so he is also negotiating. So this is what General Asad Durrani said कि भाई ये सब के सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, जब ये ऑपोजिशन में रहते हैं ये तरले करते हैं फौज के कि हम आपकी ताबेदारी करेंगे, हम आपके बूट पॉलिश करेंगे, आप बताओ आपको क्या चाहिए, हमें एक बार मौका दो। और सभी कर रहे हैं, इमरान खान भी अभी यही कर रहा है। और अगर शहबाज शरीफ हट जाता है और इमरान खान आ जाता है, फिर शहबाज शरीफ यही काम करेगा। अब क्या हुआ कि शहबाज शरीफ ने मोहसिन दावड़ को, ये मोहसिन दावड़, अली वजीर, ये मंजूर पश्तीन के भाईबंद है ना, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट वाले, इनको ऑफर करा कि भाई मैं तुम्हें ना वजीर वजीर बना देता हूँ। तो बोला कि साहब मैं ठीक है। तो मोहसिन दावड़ ने बोला मैंने तो आपसे पूछा नहीं है, मैंने तो आपसे मांगा नहीं कि आप मुझे वजीर बनाओ। तो बोला नहीं, आप कौन से, कौन सा आप मंत्रिमंडल चाहते हैं, कौन सी वजारत चाहते हैं आप? तो उसने बोला कि भाई तुम्हें जिसमें बनाना है तुम्हारी खुशी है, मैं तुम्हें कुछ नहीं बोलूंगा। अब क्या हुआ कि इनकी बातचीत हुई होगी कि अच्छा तुमको ये चाहिए, तुमको ये चाहिए, हाँ जनाब। तो जब ये बैठे मीटिंग में, उसमें मोहसिन दावर भी बैठा था। अब मोहसिन दावर बैठा वहां पे, तो मीटिंग में चल रही कि अच्छा आपको ये दिया जाता है, आपको ये दिया जाता है, आपको ये दिया जाता है, आपको दिया जाता है, सबको। आप खुश हैं, मुतमईन है सब? क्या सब जनाब। जब मोहसिन दावड़ की बारी आई तो उसको बोला कि देखिए ऐसा है कि हम आपको कुछ नहीं दे सकते क्योंकि बाजवा साहब ने मना कर दिया कि आपको मिनिस्टर नहीं बनाना है। मोहसिन दावड़ को बुरा लगा, जाहिर सी बात है, कह रहा मैंने तो आपसे कभी मांगा भी नहीं था अपने लिए, या तो मैं आपके पास गया हूं कि मुझे वजीर बनाओ, मैंने तो बोला ही नहीं आपको वजीर बनाओ। और अगर आप ये बात कह रहे हैं तो आपको पहले बाजवा साहब से पूछ के बनाना चाहिए था। कह रहा नहीं साहब हम तो बना दें आपको अभी भी, लेकिन फिर हमारी सरकार चले ना चले, फौज टांग अड़ाएगी कि भाई तुमने मोहसिन दावर को बना दिया, हमारे बोलने के बाजवा साहब ने मना करा था, तुमने बना दिया, फिर क्या हो रहा है। तो एक लेडी थी वहां पे जो भी वजीर बनी, खातून थी वहां पे, उस खातून ने बोला कि इसका मतलब तो वो है कि एक कठपुतली को हटा के फौज ने दूसरी कठपुतली लगा दी। शहबाज शरीफ सामने बैठा था, उसको सांप सूंघ गया बिल्कुल।